जय नारायण बच्चों, आज हम सभी रुचिरा पाठ्यपुस्तक के तृतीय पाठ Swawalamban का हिंदी अर्थ जानेंगे। जैसा कि मैंने पिछली भी कक्षा में बताया था आपको कि Swawalamban का अर्थ है आत्मनिर्भरता, और यह पाठ हमारा आत्मनिर्भर होने का ही संदेश देता है या शिक्षा देता है। तो आगे हम देखते हैं। कृष्णमूर्ति ही श्रीकंठश्च मित्र आस्ताम। कृष्णमूर्ति और श्रीकंठ मित्र थे। श्रीकंठस्य पिता समृद्धः आसीत्। श्रीकंठ के पिता समृद्ध धनी आसीत थे। श्रीकंठस्य का अर्थ है श्रीकंठ के, पिता का अर्थ है पिता, समृद्ध मीन्स धनी या धनवान, आसीत का अर्थ है थे। तो श्रीकंठ के पिता धनी थे। अतः इसलिए तस्य उसके भवने घर में सर्वविधानि सभी प्रकार के सुख साधनानि सुख के साधन आसन का अर्थ है थे, कि इसलिए उसके घर में सभी प्रकार के सुख के साधन थे। तस्मिन उस विशाले बड़े भवने घर में चत्वारिंशत् चालीस स्तंभाः खंभे आसन थे, कि उस बड़े घर में चालीस खंभे थे। तस्य अष्टादश, तस्य उसके अष्टादश अठारह प्रकोष्ठेषु कमरों में पंचाशत पचास गवाक्षा खिड़कियाँ, चतुश्चत्वारिंशत् चौवालीस द्वाराणि दरवाजे, षट्त्रिंशत् छत्तीस विद्युत व्यंजनानि बिजली के पंखे च और आसन थे। कि तस्य उसके अठारह कमरों में, अठारह कमरों में पचास खिड़कियाँ, चौवालीस दरवाजे व छत्तीस विद्युत के पंखे थे या बिजली के पंखे थे। तत्र वहाँ दस दस सेवकाः नौकर निरंतरम लगातार कार्यम कार्य कुर्वन्ते स्म करते थे। वहाँ दस नौकर हमेशा लगातार कार्य करते थे।
अब आप इस चित्र में देख सकते हैं कि जो आपको बताया गया है कि कृष्ण श्रीकंठ का घर विशाल था, चालीस खंभे थे, तो उसका एक चित्र आपको यहाँ दर्शाया गया है। आगे बढ़ते हैं। परम लेकिन कृष्णमूर्तेः कृष्णमूर्ति के माता पिता च मा, माता और पिता निर्धनौ कृषक दंपत्ति गरीब किसान पर दंपत्ति थे। दंपत्ति का अर्थ है पति पत्नी। कि लेकिन कृष्णमूर्ति के माता और पिता गरीब कृषक पति पत्नी थे। तस्य गृहम तस्य उसका गृहम घर आडंबर विहीनम दिखावे से रहित साधारणश्च आसीत। च का अर्थ है और साधारण मतलब साधारण आसीत था कि उसका घर दिखावे से रहित और एक साधारण था। एकदा एक बार श्रीकंठ श्रीकंठ तेन सह उसके साथ, किसके साथ? कृष्णमूर्ति के साथ। कि तेन सह उसके साथ प्रातः सुबह नौ वादने नौ बजे तस्य गृहम उसके घर अगच्छत गया। तत्र वहाँ कृष्णमूर्ति तस्य माता पिता च, तत्र वहाँ कृष्णमूर्ति तस्य उसके माता पिता च माता और पिता स्वशक्तया अपनी शक्ति के अनुसार श्रीकंठस्य श्रीकंठ का आतिथ्यम अतिथि सत्कार अकुर्वन् किया कि वहाँ कृष्णमूर्ति के कृष्णमूर्ति और उसके माता पिता ने अपनी शक्ति के अनुसार श्रीकंठ का अतिथि सत्कार किया। एतद् दृष्ट्वा यह देखकर श्रीकंठः श्रीकंठ अकथयत श्रीकंठ ने कहा, मित्र कि हे मित्र, अहम मैं भवताम आप सबके सत्कारेण सत्कार से आदर सत्कार से यह संतुष्टो अस्मि संतुष्ट हूँ। अब यहाँ आप चित्र के माध्यम से देख सकते हैं कि श्रीकंठ कृष्णमूर्ति के घर आया हुआ है और श्री कृष्ण श्री कृष्णमूर्ति और उसके माता पिता श्रीकंठ के आदर सत्कार में लगे हुए हैं। अब आगे देखते हैं हम। केवलम केवल इदम एव इदम मीन्स यह एव मीन्स ही कि केवल यह ही मम दुखम मेरा दुख है यत कि तव तुम्हारे गृहे घर में एको अपि एक अपि मीन्स भी एक भी भृत्यः नौकर नास्ति नहीं है कि केवल यही मेरा दुख है कि तुम्हारे घर में एक भी नौकर नहीं है। मम सत्काराय भवताम बहु कष्टम जातम। मम मेरे सत्काराय आदर सत्कार में भवताम आप सबको बहु कष्टम बहुत कष्ट जातम हुआ। मम गृहे मेरे घर में तू तो बहवः बहुत कर्मकराः सन्ति नौकर हैं। तदा तब कृष्णमूर्ति अवदत्, कृष्णमूर्ति ने कहा, अवदत् मीन्स कहा, मित्र कि हे मित्र, ममापि मेरे भी अष्टौ आठ कर्मकराः सन्ति नौकर हैं। ते च और वे हैं। अब उन, उसने बताया कि उसके आठ नौकर हैं और वे हैं कौन कौन से? द्वौ पादौ दो पैर, जैसा कि आप स्लाइड में देखेंगे, द्वौ पादौ दो पैर, दो हस्तौ दो हाथ, दो द्वे नेत्रे दो आँखें और द्वे श्रोत्रे दो कान। ये बताया गया कि मेरे दो हाथ, दो पैर, दो आँखें और मेरे दो कान ही मेरे नौकर हैं। एते ये सब कौन? हाथ, पैर, नाक, कान, ये सब प्रतिक्षणम मतलब हर एक क्षण मम सहायकः मेरे सहायक होते हैं या मेरी सहायता करते हैं। किंतु लेकिन तव भृत्याः तुम्हारे नौकर सदैव सर्वत्र च उपस्थिता भवति न भवितुम न शक्नुवन्ति। कि किंतु लेकिन तव भृत्याः तुम्हारे नौकर सदैव हमेशा ही सर्वत्र हमेशा हर जगह उपस्थिता भवितुम उपस्थित न शक्नुवन्ति नहीं रह सकते। कि ये जो मेरे नौकर हैं वह तो हर एक क्षण मेरे साथ सहायक होते हैं, मेरे सहायता करते हैं, लेकिन तुम्हारे नौकर हमेशा ही हर जगह उपस्थित नहीं रह सकते। त्वं तु सर्वकाराय भृत्याधीनः, तुम तो सभी कार्य के लिए भृत्याधीनः नौकरों के अधीन हो, यानी नौकरों पर निर्भर हो। यदा यदा जब जब ते अनुपस्थिताः वे अनुपस्थित रहेंगे या नहीं रहेंगे आएंगे, तदा तदा तब तब त्वं कष्टम अनुभवसि तुम कष्ट का अनुभव करोगे। अब यहाँ आपको देखिए चित्र दिखाया गया, दो पैर, दो हाथ, दो आंखें और दो कान।
आगे हम देखते हैं, स्वावलंबने तु सर्वदा सुखम एव, कि स्वावलंबन में तू तो सर्वदा हमेशा ही सुखम एव सुख ही है। न कदापि, न कदापि मतलब कदा मतलब कब और अपि मीन्स भी, तो दोनों को मिला देंगे तो कभी, न क, कभी भी कष्टम भवति न कष्ट नहीं होता है। कि Swawalamban मीन्स आत्मनिर्भरता में तो हमेशा सुख ही है, कभी कष्ट नहीं होता। श्रीकंठ अवदत, श्रीकंठ ने कहा, मित्र कि हे मित्र, तव वचनानि श्रुत्वा तुम्हारे वचनों को सुनकर, तुम्हारी बातों को सुनकर, तव मीन्स तुम्हारी, वचनानि मीन्स बातों को, श्रुत्वा मीन्स सुनकर, मम मेरे, मनसि मन में, महती प्रसन्नता जाता, महती मीन्स अत्यंत, प्रसन्नता जाता मतलब खुशी हुई। अधुना अब, अहम अपि मैं भी, अहम मीन्स मैं, अपि मीन्स भी, तो अब मैं भी स्वकार्याणि अपने कार्यों को स्वयं एव खुद ही कर्तुम इच्छामि करने की इच्छा करूँगा या करता हूँ। भवतु अच्छा, सार्ध द्वादश वादनम इदम, कि अच्छा, सार्ध मीन्स साढ़े, यहाँ यहाँ आपको समय बताया जा रहा है तो आप कहते हो ना साढ़े बारह, साढ़े ग्यारह, वही है। तो सार्ध मीन्स साढ़े, द्वादश मीन्स बारह, तो साढ़े बारह वादनम इदम बजे हैं यह, कि अब साढ़े बारह बज गए हैं। सांप्रतम गृहम चलामि, कि घर की ओर चले, सांप्रतम मतलब की ओर अर्थ लिया जाता है, तो गृहम घर की, तो घर की ओर चलता हूँ। धन्यवाद।